कल दुनिया के सबसे शक्तिशाली इंसान Donald Trump, उनकी पत्नी में Corona Virus इन्फेक्शन की पुष्टि हो गई है और उनको Walter Reed मिलिट्री हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया है। तो आज मैं Dr Ankur Bajaj आपको बताऊंगा कि उनको अमेरिका क्या थेरेपी दे रहा है, क्या वीआईपी ट्रीटमेंट चल रहा है उनका और क्या experimental therapy उनको दी गई है, ताकि अमेरिका चाहता है कि President Trump उनके जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएं और उनमें Corona Virus जल्दी जल्दी नष्ट हो जाए। कल उनको Corona Virus के कुछ सिम्टम्स पाए गए थे, जैसे कि उन्हें फटीग लग रहा था, बुखार था और खांसी आ रही थी, जिसके लिए उन्होंने टेस्ट कराया और Corona Virus पॉजिटिव आए हैं। उनको पॉलीक्लोनल एंटीबॉडीज़ दी गई है, ये एक कॉकटेल रेजिम दी गई है। दरअसल ये एंटीबॉडीज़ दो तरीके से बनी है। पहले वो एंटीबॉडीज़ निकाली गई हैं जो एक आदमी में कोरोना हुआ है और वो ठीक हो गया है, और दूसरा एक चूहे में Corona Virus दिया गया और जब वो ठीक हो गया तो उससे ये एंटीबॉडीज़ निकली है। तो ये दोनों एंटीबॉडीज़ मिला के एक कॉकटेल उनको इंजेक्ट की गई है एक हाई डोज में, और ये एंटीबॉडीज जो कोरोना के स्पाइक्स हैं उसके अगेंस्ट अटैक करती हैं और Corona Virus को वहीं पे नष्ट कर देती हैं। हालांकि ये experimental therapy है, कोई भी एफडीए अप्रूव्ड नहीं है, पर कुछ एक्सपेरिमेंट दिखाते हैं कि ये वायरल लोड कम कर सकते हैं। तो उनको ये थेरेपी कल लग गई थी। इसके बाद उनका एक वीडियो भी दिखा था जिसमें वो हॉस्पिटल जाते हुए एरोप्लेन में चढ़े थे, तो उनको दिख रहा था कि कोई भी सांस नहीं फूल रही है। इसका मतलब वो माइल्ड टू मॉडरेट कैटेगरी में आएंगे, पर उनको कोमॉर्बिडिटीज़ हैं, जैसे कि उनकी उम्र 74 ईयर्स है, ओबीज हैं, हाइपरटेंसिव हैं। तो नेचुरली अमेरिका पूरा ख्याल रख रहा है उनका कि कैसे वो जल्दी जल्दी ठीक हो जाए। साथ में एसोसिएटेड थेरेपी के मामले में उनको आज रेमडेसिविर, जो कि अगेन एक एंटीवायरल ड्रग है, उनको स्टार्ट कर दी गई है, जो हम लोग इंडिया में भी नेचुरली देते हैं मॉडरेट केसेस में। इसके साथ उनको सपोर्टिव जिंक, विटामिन डी, एक फेमोटिडीन नाम की टैबलेट चली है, साथ में एस्पिरिन एक खून पतला करने की दवाई दी जा रही है, साथ में मेलाटोनिन, ये एक मेलाटोनिन एक दरअसल एक हमारे बॉडी का हार्मोन होता है जो कि हमारे सर्केडियन रिदम, मतलब सुबह के टाइम ज़्यादा होता है, रात के टाइम कम होता है। ये देखा गया है कि ये मेलाटोनिन बहुत ज़रूरी होता है हमारी नींद, अच्छी नींद आने के लिए। तो बेसिकली जब नींद अच्छी आती है तो नेचुरली बॉडी में Corona Virus का इन्फेक्शन से लड़ने की शक्ति बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो ये भी उनको चल रहा है। तो ये experimental therapy polyclonal antibodies cocktail regime उनको स्टार्ट की गई है, जो कि एक रेजिनिरॉन कंपनी बनाती है। और व्हाइट हाउस के फिजिशियन डॉक्टर कॉनले के मुताबिक President Trump काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, उनको अभी तक कोई ऑक्सीजन सप्लीमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ी है। इसका मतलब यह है कि उनकी सांस नहीं फूल रही, उनका सेचुरेशन भी अच्छा मेंटेन्ड है। आगे जाके मुझे लगता है उनका सीटी थोरेक्स होगा, जिसमें देखा जाएगा उसमें कितना निमोनिया है, कितने कंसोलिडेशन, कितना पैचेस बने हुए हैं, उसके हिसाब से उनका ट्रीटमेंट चलेगा।
अमेरिका पूरा जोर लगा देगा ट्रंप साहब को जल्दी ठीक करने के लिए और आशा करते हैं हम सब भी कि President Trump जल्दी ठीक होकर वापस आएंगे। For more such authentic updates please subscribe to my channel. और अगर आपको पॉलीक्लोनल एंटीबॉडीज़ के बारे में जानना है तो प्लीज़ कमेंट, तो मैं अगला वीडियो आपके लिए पॉलीक्लोनल एंटीबॉडीज़ का बनाऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा कि ये एंटीबॉडीज़ क्या होते हैं। इसी के साथ नमस्ते, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी।